Hello students, my name is Angel और इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं class 6 का चैप्टर नंबर 9 हिस्ट्री का, जो कि है Vital Villages और Thriving Towns। इस इस चैप्टर के अंदर स्टूडेंट्स हम समझने वाले हैं कि कैसे विलेजेस और टाउन्स ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा किंगडम्स और एम्पायर्स को खड़ा करने के लिए। किंगडम्स और एम्पायर्स को खड़ा करने के लिए। आपने नोट करा होगा स्टूडेंट्स, एक टाइम के अंदर आए अचानक से ये महाजनपदास, राइट, और उसके बाद सीधा से स्टार्ट हुए एम्पायर्स और फिर डायनेस्टीज आई और फिर उसके बाद ये सारी चीज़ें कभी नहीं रुकी। इन सारी चीज़ों को करने के लिए, इन एम्पायर्स को, इन बड़े बड़े राजाओं को खड़ा करने के लिए विलेजेस और टाउन्स ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। और इस चैप्टर के अंदर हम वही पढ़ने वाले कि क्या रोल इन लोगों ने प्ले करा, कैसे करा कि जो किंगडम्स और जो किंग्स हैं ये ये सब खड़े होने वाले हो सके। सबसे पहले स्टूडेंट्स क्वेश्चन आता है वाइटल का मतलब क्या होता है। वाइटल का मतलब होता है लाइफ गिविंग। लाइफ गिविंग इसका मतलब होता है नेसेसरी टू कंटिन्यू लाइफ, यानी इसके बिना कुछ एग्जि-, कुछ एग्जिस्ट नहीं कर सकता। ये बहुत इंटीग्रल पार्ट है, इसके बिना आप एग्जिस्ट नहीं कर सकते, ज़िंदगी नहीं हो सकती। वाइटल पार्ट है, बहुत वाइटल। तो हमारे Vital Villages और थ्राइविंग, थ्राइविंग मतलब फ्लोरिश करते हुए, बढ़ रहे, प्रॉस्पर कर रहे, पैसा कमा रहे, ठीक है, उनका स्टेट, स्टेटस इंक्रीज हो रहा है, वो रैंक्स में ऊपर ऊपर जाते जा रहे हैं, उसका मतलब है थ्राइव करना। जैसे आपका एग्जाम्पल ऐसे थ्राइव का क्या मतलब, जैसे आज आपकी एक टेस्ट में आपको सी ग्रेड आया, अगली बार आपने मेहनत करी तो बी ग्रेड आया, फिर उसके बाद आपने और मेहनत करी तो आपको सीधा ए प्लस आया, तो उसे थ्राइव करना कहते हैं, बढ़ना कहते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन आता है टाउन्स और विलेजेस में डिफरेंस क्या होता है। स्टूडेंट्स टाउन्स एक रूरल एरिया है, ठीक है, एक कम्युनिटी है लोगों की, एक लोगों की कम्युनिटी है जिसमें लोग मिल के एक साथ रहते हैं। जबकि टाउन जो है वो एक लोगों का ग्रुप है, लोग एक जगह पे रह रहे हैं जिसके आसपास दीवारें हैं और जिसको कंट्रोल करती है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कंट्रोल करती है उस एरिए को, उसको टाउन कहते हैं। वहाँ पे पुलिस होएगी, वहाँ पे मिलिट्री होएगी, वहाँ पे लॉज होंगे। ओके, विलेज के अंदर लॉज नहीं होते, विलेज के अंदर विलेज के ही कस्टम्स होते हैं। ओके, लेकिन टाउन्स के अंदर रूल्स होते हैं जो गवर्नमेंट ने बनाए होते हैं और जिनको टाउन में रहने वाले लोगों को फॉलो करना होता है। ये डिफरेंस होता है विलेज और टाउन में। सो, सबसे पहले स्टूडेंट्स हमें एक ओवरव्यू लेना पड़ेगा कि अभी तक हम चैप्टर 9 तक कैसे पहुँचे। सबसे पहले स्टूडेंट्स आप class 6 में हो। class 6 में आपने फर्स्ट टाइम आपने हिस्ट्री पढ़नी शुरू करी और आपकी हिस्ट्री हम लोगों ने स्टार्ट करी है एशियंट इंडिया से। ओके, इस पूरी बुक के अंदर आप एशियंट इंडिया के बारे में पढ़ोगे और जो एशियंट इंडिया है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड करा गया है। सबसे पहला पार्ट है हमारा पैलियोलिथिक पीरियड, राइट। ये रहा हमारा पैलियोलिथिक पीरियड, दूसरा हमारा मीसोलिथिक पीरियड और तीसरा हमारा नियोलिथिक पीरियड। एक्चुअली में स्टूडेंट्स जो ये, ये तीनों पीरियड्स हैं ये एक बड़ा पार्ट है जिसको हम कहते हैं प्री हिस्टोरिक। ओके, इसको कहते हैं हम प्री हिस्टोरिक पीरियड है ये। उसके तीन पार्ट्स हैं, पैलियोलिथिक, मीसोलिथिक और नियोलिथिक। यानी पैलियो मतलब सबसे ओल्ड, मीसो मतलब मिडल और न्यू मतलब न्यू। ये हमारे स्टोन एजेस हैं तीन, इस क्योंकि बहुत बड़ा था इसको तीन में डिवाइड करा गया वो है। दूसरा हमारा पार्ट है हमारा Indus valley, Indus valley civilization को समझना। ती, ती, ये दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारा स्टडी करना इंडियन हिस्ट्री को। और तीसरा हमारा सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है आयरन एज। ओके, इन तीन पार्ट्स ने बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करा है एशियंट इंडिया की हिस्ट्री को फॉर्म करने के लिए। और इन हिस्ट्री की बुक में आप इन तीन मेन गोलों फोकस के हिसाब से आप पढ़ते हो। आप हिस्ट्री के बारे में पढ़ते हो, हमारे सबसे ओल्ड हिस्ट्री प्री हिस्टोरिक, फिर आप पढ़ते हो इंडस वैली और फिर आप पढ़ते हो हमारे आयरन एज के बारे में। अब जो ये आयरन एज है ना, इस आयरन एज ने भी बहुत, इसके अंदर भी बहुत सारे पीरियड्स हैं डिवाइड करी हुई आयरन एज, जो हमारी सबसे पहले वैदिक पीरियड, ओके, इसमें हमारे महाजनपदास राइज करते हैं। इसके अंदर ही हमारा अलेक्जेंडर इंडिया में आता है और फिर उसकी डेथ हो जाती है, वो इंडिया को जीत नहीं पाता, और इसी में हमारा मौर्य एम्पायर आता है। जैसे ही मौर्य एम्पायर एंड होता है स्टूडेंट्स, गुप्ता एम्पायर स्टार्ट हो जाता है। कौन सा एम्पायर स्टार्ट हो जाता है? गुप्ता एम्पायर स्टार्ट हो जाता है। और जो ये गुप्ता एम्पायर है ये मेडिवल पीरियड का पार्ट है। ओके, ये मेडिवल पीरियड है। हमारे इंडिया की हिस्ट्री भी तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले हमारा आता है हमारे एशियंट इंडिया, फिर आता है हमारा मेडिवल इंडिया और फिर आता है हमारा ब्रिटिश इंडिया। ओके स्टूडेंट्स, इन तीन पार्ट्स में इंडिया की हिस्ट्री डिवाइडेड है। आप class 6 में आप सिर्फ एशियंट इंडिया पढ़ने वाले हो। उसमें अभी तक हमने पैलियोलिथिक के बारे में पढ़ लिया जो करीबन 2 मिलियन से दस हज़ार बीसी तक है, राइट। दस हज़ार बीसी तक है ये, 2 मिलियन से लेकर मतलब पहले जितना भी हो गया वहाँ से दस हज़ार बीसी तक पैलियोलिथिक। मीसोलिथिक पीरियड हमारा दस हज़ार से आठ हज़ार बीसी तक का है और फिर नियोलिथिक पीरियड हमारा आठ हज़ार से करीबन दो हज़ार बीसी तक का है। इसके बाद हमारी न्यू इंडस वैली सिविलाइजेशन आती है जो करीबन दो हज़ार सात सौ बीसी से लेकर उन्नीस सौ बीसी तक चलती है स्टूडेंट्स। ये स्टार्ट हुई थी करीबन तीन हज़ार तीन सौ में, दो हज़ार सात सौ से उन्नीस सौ बीसी तक इसने फ्लरिश बहुत करे, बहुत अमीर हुई, बहुत वेल्दी बनी। डिक्लाइन होना, ये कम होना शुरू हो गई उन्नीस सौ बीसी में और पूरी तरह से डाइड, डिसअपेयर्ड, ख़त्म हो गई चौदह सौ बीसी में, जिसके रीजंस है अननोन, हमें नहीं पता क्या हुआ। उसके बाद हमारा एक छोटा सा पीरियड आता है जिसको हम चारकोलिथिक पीरियड कहते हैं। Indus valley period, Indus valley और हमारे आयरन एज के बीच में ना स्टूडेंट्स हमने मेटल्स का यूज़ करना शुरू कर दिया था, मेटल्स का यूज़ करना। अब जो मेटल्स हैं, बहुत सारे मेटल्स हैं हमारे पास। मेटल्स आते हैं स्टील, हमारे पास है ब्रॉन्ज, हमारे पास है गोल्ड, हमारे पास है सिल्वर, हमारे पास है कॉपर, राइट। इस सारे सारे चीज़ें हैं जिनका इंडिया में यूज़ होना शुरू हो गया था। अब क्योंकि इंडिया में पहले से ही बहुत सारी अलग अलग डायनेस्टीज़ चल रही है, इंडिया में पहले से ही बहुत सारी अलग अलग एजेस एक साथ ओवरलैप, यानी एक के ऊपर एक चल रही है। जैसे कि जब इंडस वैली चल रही थी तब स्टूडेंट्स, तभी हमारे पास हमारी ब्रॉन्ज एज भी चल रही थी, उसी टाइम पे हमारी कॉपर एज भी चल रही थी जब ये इंडस वैली पीरियड चल रहा था, और तभी हमारा वैदिक पीरियड भी चल रहा था। इस तरीके से हिस्ट्री पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाता है स्टूडेंट्स, क्योंकि ओवरलैप कर रही है हिस्ट्रीज, राइट, एक के ऊपर एक के ऊपर एक हो रहा है। इसको कम करने के लिए हमने एक अलग से पीरियड बनाया जिसको हमने चारकोलिथिक पीरियड नाम दे दिया, कॉपर एज। और हमने कहा गया कि इंडस से लेकर आयरन एज तक जितने भी मेटल्स का यूज़ हुआ, जितनी भी डेवलपमेंट हुई, उस पीरियड को हम चारकोलिथिक नाम दे देते हैं। ज़रूरी नहीं है यहाँ सिर्फ चार, यहाँ सिर्फ कॉपर का यूज़ हो रहा था, ओके, यहाँ पे ब्रॉन्ज का भी यूज़ हो रहा था, यहाँ पे अलग अलग मेटल्स का, एलॉयज़ का, जैसे कि फ्लिंट वगैरह, इन सब का यूज़ हो रहा था यहाँ पे। बट हम हिस्ट्री को डिफ़िकल्ट नहीं बनाना चाह रहे जितना हम पढ़ रहे हैं, इस कारण से हम इसको एक नाम देंगे जिसको हम चारकोलिथिक पीरियड बोलेंगे, और बोलेंगे कि ये चार हज़ार बीसी से पंद्रह सौ बीसी तक चला। अब देखो देख स्टूडेंट्स ये कैसे ओवरलैप कर रहा है। अब दो हज़ार बीसी तक तो हमारा न्यूलिथिक पीरियड चला, फिर ये कैसे कह रहे हैं कि चार हज़ार बीसी से स्टार्ट हो गया। इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स कि जो हमारा न्यूलिथिक पीरियड है करीबन आठ हज़ार बीसी से लेके दो हज़ार बीसी तक का, इसके बीच में जो ये चार हज़ार पड़ता है, यहाँ से भी लोगों ने मेटल्स का यूज़ करना शुरू कर दिया था। और फिर कहाँ तक यूज़ करा इसको, इसको हमने इंदुस पूरी, पूरी इंदुस वैली में यूज़ करा, और फिर उसके बाद पूरा वैदिक पीरियड तक हमने इसको यूज़ करा, और इसमें जितने भी मेटल्स का यूज़ हुआ उसको हमने एक स्पेसिफिक नाम दे दिया चारकोलिथिक पीरियड। से हमारे पूरा चारकोलिथिक पीरियड था। यहाँ से हमारी आधी हिस्ट्री तो कंप्लीट हो गई एशियंट इंडिया की, बाकी की हिस्ट्री है फिर आता है हमारी आयरन एज, जो सबसे ज़्यादा हैवी है। ये हैवी है ये क्योंकि इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन एक साथ। इंडस वैली जब हमारी ख़त्म होने लग गई थी, पूरी तरह से डिसअपेयर हुई, तब हमारी आयरन एज जस्ट स्टार्ट हुई थी। ऐसा क्यों हुआ स्टूडेंट्स? ऐसा नहीं कि इंडस वैली में मेटल्स का यूज़ नहीं होता, आयरन का यूज़ नहीं होता, आयरन का यूज़ हो रहा था इंडस वैली में। लेकिन जब ये इंडस वैली की सिविलाइजेशन, जैसे कि हमने कहा ये हमारा इंडिया है, ओके, जस्ट इंडिया ड्रॉ कर लेते हैं, एक बकवास सा करेले की तरह का इंडिया। इंडस वैली जब यहाँ डिसअपेयर हुई, ख़त्म हो गई, तो यहाँ से जो लोग आए ये यहाँ आ गए, यहाँ गंगेटिक रीजन में आ गए। एक नई सिविलाइजेशन अचीव एस्टैब्लिश करने जो हमारी गंगेटिक रीजन में थी। यहाँ पे पहाड़ बहुत सारे हैं और उन पहाड़ों के अंदर आयरन बहुत सारा है, तो एकदम से एक बहुत बड़ा बूस्ट आया हमारे पास आयरन ओर का, हमारे पास एक बहुत बड़ा बूस्ट आया आयरन का, एकदम से इतनी ज़्यादा क्वांटिटी आ गई आयरन की। और जो पहाड़ जिस एरिया में पड़ते थे ना स्टूडेंट्स, ये मगधा था, मगधा का एरिया था।
इसी कारण से सारे जनपदाओं में से, सारे महाजनपदाओं में से जो मगधा था ना स्टूडेंट्स, मगधा वो सबसे ज़्यादा आगे बढ़ा, क्योंकि यहाँ सबसे ज़्यादा आयरन था, यहाँ सबसे ज़्यादा पेड़ भी थे, ओके, यहाँ सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट भी बहुत ज़्यादा था। इस कारण से यहाँ पे लोगों ने बहुत सारे उसमें भी मदद तो आई लकड़ियों के काम के लिए। इस कारण से यहाँ पे जो गंगेटिक रीजन में जो रिवर्स थी वहाँ पे शिप्स दौड़ाते थे, बोट्स दौड़ाते थे, फिशिंग में बहुत आगे बढ़े ये स्टूडेंट्स ये लोग। इसी तरीके से इन दो तीन चीज़ों के कारण मगधा पूरे इंडिया में सबसे ताकतवर देश बन गया था। लेकिन फिर चंद्रगुप्त मौर्य आया जिसने मगधा को हराया। मगधा के अंदर जो नंदा डायनेस्टी का सबसे लास्ट रूल था धनानंदा, चंद्रगुप्त मौर्य ने उससे राइस उससे लड़ाई करी और पूरे मगधा एम्पायर को जीत लिया और इस बार पूरे इंडिया पे अपना रूल बिछा दिया। जब ये आयरन एज चल रही थी स्टूडेंट्स, तभी हमारा वैदिक पीरियड भी बहुत चल रहा था, ज़ोरों शोरों से चल रहा था। हमारी एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आई थी। क्यों आई थी? जैसे कि मैंने कहा स्टूडेंट्स, आयरन का यूज़ बहुत बढ़ गया था, आयरन बहुत मदद करता। आयरन एक ताकतवर मेटल होता है। कभी आपने आयरन की ग्रिल्स देखी होंगी, कभी आपने कोई आयरन की चीज़ें पकड़ी हैं, देखो आयरन कितना हार्ड होता है, सबसे हार्ड मेटल्स में से एक है आयरन। आयरन जो होता है स्टूडेंट्स, उसके कारण लोग आसानी से खुदाई कर पा रहे थे ज़मीन की, क्योंकि उनके पास आयरन की एक्सेस थे, फावड़े थे, खुदाई करने की चीज़ें थी। आयरन से लोग अलग अलग टाइप की चीज़ें बना रहे थे, इन्वेंशंस कर रहे थे, गियर्स बना रहे थे, जिनसे एग्रीकल्चर में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आया था। चेन्स बना रहे थे वो आयरन की, उन चेनों से वो अपने जानवरों को बांध के उनको गाइड करते थे। बहुत सारी चीज़ें बन रही थी, हथियार बन रहे थे। इसी टाइम के अंदर हमें पता चलता है बुद्धिज़्म और जैनिज़्म का भी बहुत राइज हुआ था, बहुत बड़े बुद्धिज़्म जैनिज़्म बहुत बड़े। क्यों बड़े? क्योंकि इस टाइम मौर्य एम्पायर था और जो मौर्य एम्पायर था वो बुद्धिज़्म और जैनिज़्म को बहुत सपोर्ट करता था स्टूडेंट्स, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। इसी कारण से आयरन एज के दौरान बुद्धिज़्म और जैनिज़्म का बहुत ज़्यादा राइज हुआ। इसी टाइम पर्शियन लोग आए थे इंडिया में। पर्शियन में स्पेसिफिकली ग्रीक लोग इंडिया में आए थे। अलेक्जेंडर द ग्रेट आया था, लेकिन वो इंडिया की सेना के सामने, इंडिया की हाथियों की सेना के सामने जीत नहीं पाया और हार गया। वह वो वापस चला गया और वापस जाके उसकी थ्री थर्टी थ्री बी सी के अराउंड उसकी डेथ हो गई। सो वाह, ये बुरी बात है। बट इंडिया के हाथियों का भी यूज़ बहुत बड़ा था। क्यों बड़ा था? क्योंकि जाहिर सी बात है स्टूडेंट्स, आज ज़्यादा इंडिया गंगेटिक रीजन का जंगलों से घिरा हुआ था। वहाँ पे जो ट्राइबल लोग थे वो क्या करते थे, क्योंकि वो टैक्स तो पे कर नहीं सकते थे राजा लोगों को, तो वो क्या करते थे, वो जानवरों को टेम करके राजाओं को गिफ्ट कर देते थे, जिनमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट जानवर था जो था एलिफेंट। एलिफेंट इंडिया के राजाओं को the favourite animal है एलिफेंट, क्योंकि एलिफेंट तेज़ है, बड़ा है, खूंखार है, गन राइट। जब एलिफेंट को गुस्सा आता है तो वो बहुत ज़ोर से आता है।
इसी तरीके स्टूडेंट्स हमारा जो मौर्य एम्पायर है वो करीबन 324 से लेकर 187 बीसी तक बना रहा। अब जब स्टूडेंट्स मेटल में इतना ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा था, मेटल इतना ज़्यादा, मेटल का यूज़ बढ़ रहा था, उसी के साथ साथ स्टूडेंट्स इरिगेशन में भी, पानी में भी बहुत ज़्यादा हम बढ़ रहे थे आगे, क्योंकि अब हमारे पास फील्ड्स थी, हमारे पास ट्रांसप्लांटेशन था। ट्रांसप्लांटेशन जिसके अंदर हम पहले छोटी क्वांटिटी में जितने भी बीज होते हैं उनको जगह में उगा देते हैं, जो सा बीज सबसे अच्छा उगता है उनको फिर बड़ी फील्ड में उगाया जाता है, इस कारण से ज़्यादा प्रोडक्शन होती है। आयरन के यूज़ के कारण हमारी प्रोडक्शन बहुत बढ़ी थी, लेकिन इरिगेशन के कारण और बढ़ गई। हम लोगों को पता चला कि हम टैंक्स वगैरह बना सकते हैं, कैनाल्स बना सकते हैं, रिवर के पानी को डायरेक्ट कर सकते हैं डैम बना के, और यहाँ खेती बाड़ी कर सकते हैं। वेल्स बना लिए, आर्टिफिशियल लेक बना ली कि बरसातों का पानी आएगा तो उन आर्टिफिशियल जगहों के अंदर वहाँ पानी वो भर जाएगा जिसको वो बाद में यूज़ कर पाएंगे। इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ों को हमने बनाई। इन विलेजेस ने जिन्होंने ये सब इरिगेशन सिस्टम, ट्रांसप्लांटेशन और आयरन का यूज़ बढ़ा, उनके कारण बहुत सारे किंगडम्स फ्लरिश करे, जैसे कि ऑलरेडी हमने कहा मगधा। मगधा एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि कैसे एक विलेज की पावर के कारण एक एम्पायर खड़ा हो सकता है बहुत बड़ा। अब इन विलेजेस में रहते कौन-कौन थे? अब इंडिया स्टूडेंट्स हमारे दो पार्ट्स हैं, हमारा इंडिया है, अब इंडिया का एक नॉर्दर्न पार्ट है और एक इंडिया का साउदर्न पार्ट है। ओके स्टूडेंट्स, नॉर्दर्न पार्ट की डेवलपमेंट स्टूडेंट्स साउदर्न पार्ट से बहुत अलग होती है। रीजंस भी बहुत सारे हैं। जो नॉर्थ साउदर्न पार्ट है वो उसके आसपास बहुत सारा समुंदर है, नॉर्दर्न पार्ट के आगे पीछे सारे पहाड़ वगैरह ही हैं, राइट, पहाड़ हैं और रेगिस्तान है। यहाँ पे पहाड़ ज़्यादा है, यहाँ पे पहाड़ बिल्कुल नहीं है, यहाँ पे पानी ज़्यादा है, यहाँ पे पानी की बहुत कमी पड़ती है। इसी कारण से स्टूडेंट्स यहाँ की इन दोनों जगहों की डेवलपमेंट थोड़ी अलग तरीके से होती है। इवन दो इंडिया एक पूरा एक ट्रॉपिकल एरिया है, यहाँ पे यहाँ इस एरिया की डेवलपमेंट इस एरिया से बहुत अलग होती है। हिस्ट्री गवाह है। Who lived in in villages, तो हम नॉर्दर्न पार्ट और साउदर्न पार्ट को डिवाइड करके देखते हैं। सबसे पहले हम देखें साउदर्न पार्ट, स्पेसिफिकली तमिल का रीजन। वहाँ पे जो लार्ज लैंड ओनर्स थे ना, जिनके पास बहुत सारा लैंड था, उनको हम वेलालार कहते थे, वेलालार। और जो नॉर्मल लोग थे, जो प्लोमेन थे, प्लोमेन कौन? जो कड़कती गर्मी के अंदर अपनी पीठ को एकदम दर्द के साथ वो लोग मिट्टी को खोद खोद के बीज उगाते थे और फिर उसके अंदर सारे प्लांट्स उगाते थे, उनको प्लोमेन कहते थे। ज़्यादातर इन लोगों के पास कोई लैंड नहीं होता था, ये लोग दास दासीज होते थे, स्लेव्स होते थे स्टूडेंट्स, ये लोग स्लेव्स होते थे। इनको हम उझावर कहते थे। और लैंडलेस लेबर स्लेव्स, ओके, जिनको जो स्पेसिफिकली स्लेव्स थे, ओके। अब ऐसा भी नहीं है ये लोग वर्कर्स हैं, स्किल्ड वर्कर्स हैं, स्लेव्स हैं, इन लोगों के ख़रीदे हुए लोग हैं। इनको हम क्या कडासियार्स या अदीमी कहते थे इन लोगों को।
अब हम बात करते हैं नॉर्दर्न रीजन की। जो नॉर्दर्न पार्ट था उसके जो विलेज का जो हेडमैन होता था, यानी जो विलेज का हेड होता था जिसके अंडर सब लोग काम करते थे विलेज के अंदर, वो प्रॉबेबली सबसे बड़ा लैंड ओनर होता था जिसके पास सबसे ज़्यादा ज़मीन होती थी उस एरिया में। उसको हम ग्रामा भुजक्का कहते थे। क्या कहते थे? ग्रामा भुजक्का। यूजुअली जो ये आदमी होता था स्टूडेंट्स, ये जो ये ग्राम भुजक्का का टाइटल होता था ये एक ही फैमिली को दिया जाता था, एक ही पोजीशन में। मतलब जैसे ये एक ग्राम भुजक्का है, अब जो इसका बच्चा हुआ है, जो भी इसका बेटा, वो भी ग्राम भोजक का बनेगा, उसका बेटा भी फिर ग्राम भोजक का बनेगा, फिर उसका बेटा भी ग्राम भोजक का बनेगा। अगर इनके पास इतना बड़ा लैंड जो है ये यहीं रहता है तो ओके, लैंड ख़त्म हो गया तो वो बात अलग है, फिर नहीं रह पाएगा वो। जैसे कि इसका हम कह सकते हैं कि ये एक इनके पास एक हेरिडेटरी सिस्टम था कि जिसका बेटा वो है वो उसका बेटा टाइटल लेगा, फिर उसका बेटा टाइटल लेगा, उसका बेटा टाइटल लेगा। अब जो ग्राम भुजक्का होता था ये बहुत ताकतवर होता था, ताकत हो, ताकतवर होता था, इसके पास स्लेव्स होते थे, इसके पास काफ़ी ज़्यादा वर्कर्स होते थे जो इसके लिए लैंड को कल्टीवेट कर देते थे, बदले में वो उसको सैलरी देता था, पैसे देता था। अब जो किंग भी है वो इस ग्राम भुजक्के का यूज़ करता था टैक्स को कलेक्ट करने पूरे विलेजेस से, और वो एक जज की तरह भी फंक्शन करता था, समटाइम्स एक पुलिस मैन की तरह फंक्शन करता था। मतलब समझ लो कि जैसे राजा के पास तो कोई और बंदे की कमी पड़ गई है, पूरे के विलेज के अंदर और कोई है ही नहीं, बस एक ग्राम भुजक्का ही, जिससे लोग टैक्स का काम भी करा लो, इसको जज भी बना दो और इसको पुलिस मैन भी बना दो, लाइक सारे काम इसी से करवा लो, क्योंकि मेरे हिसाब से किंग के लिए तो शायद विलेज में कोई बच्चा ही नहीं है। तो उसी तरीके से ग्राम भुजक का सारा काम करते थे, तब इसको विलेज का हेड कहते थे। अब इसके बाद स्टूडेंट्स जो बाकी लोग होते हैं, जो स्मॉल लैंड ओनर ओनर्स होते हैं, उनको हम गृह गृहपतिस कहते थे, गृहपतिस कहते थे। और जिनके पास लैंड बिल्कुल नहीं होता उनको हम दासा या कर्मकारास कहते थे। अब जो ये सारे लोग हैं ये कैसे पैसे कमाते थे, ये लोग इन बड़े लोगों के लिए, जैसे कि जो हेड मास्टर हो गया और जो ये स्मॉल लैंड ओनर्स हो गया, अगर ये चाहे तो इनके लिए काम करके लोग पैसे कमाते थे। अब ये सब तो हो गए सारे एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, इसका मतलब ये नहीं कि विलेजेस में बस यही होते हैं, और भी लोग होते हैं, क्राफ्ट पर्सन होते हैं, ब्लैक स्मिथ्स होते हैं। ब्लैक स्मिथ्स जो लोग लोहे का काम करते हैं, सोने का काम करते हैं, लाइक मेटल का काम करते हैं, मेटल को पीटना, तराशना, डिज़ाइंस बनाने। पोटर्स कुम्हार वगैरह मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, कारपेंटर्स लकड़ी का काम करते हैं, वीवर्स कपड़ों का काम करते हैं। अब स्टूडेंट्स एक और एज आती है जो नॉर्थ इंडिया में नहीं होती है, ये नॉर्थ इंडिया में नहीं होती है एज, ये साउथ इंडिया में होती है, राइट। जिस टाइम के दौरान मौर्य एम्पायर था स्टूडेंट्स, मौर्य एम्पायर ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला था, गुप्ता एम्पायर स्टार्ट होने वाला था उस टाइम के बीच में ये सब तो हो रहा था नॉर्थ इंडिया में। अब बात आती, क्वेश्चन आता है साउथ इंडिया में क्या हो रहा था। अरे जब ये सब हो रहा था तब साउथ इंडिया में संगम एज चल रही थी। संगम एज करीबन तीन सौ बीस से तीन सौ एडी के बीच में है, साउथ इंडिया में हो रही है। ये चोला, चेरास और पांड्यास तीन अंपायर्स थे साउथ इंडिया के बहुत बड़े बड़े। आप समझ सकते हो स्टूडेंट्स, जो ये तीन अंपायर्स हैं इनको नॉर्थ इंडिया से कोई लेना देना नहीं है। साउथ इंडिया को आप हिस्ट्री में पढ़ना करीब एशियंट इंडिया के दौरान, जब एशियंट इंडिया था स्टूडेंट्स, एशियंट इंडिया में नॉर्थ इंडिया के लोगों को साउथ इंडिया से कोई मतलब नहीं था, साउथ इंडिया के लोगों को नॉर्थ इंडिया से कोई मतलब नहीं था। आ, ट्रेड वगैरह की बात हटा दे तो, नहीं तो ट्रेड तो वो करते ही रहते थे, बट वैसे इतना कोई मतलब नहीं था। यहाँ अलग गवर्नमेंट चल रही है, यहाँ अलग रूल रेगुलेशन चल रहे हैं, यहाँ अलग ट्रेड चल रहे हैं, अलग रूल रेगुलेशंस चल रहे हैं। अब इसको संगम क्यों कहते हैं? क्योंकि स्टूडेंट्स जो ये पूरी जो लिटरेचर है, ये पूरी जो कहानियाँ वगैरह हैं, अब ये आपको समझना पड़ेगा कि संगम एज है क्या। संगम एज वैसे बेसिकली एक बुक है, एक बुक है जिसको इत, करीबन 600 साल के टाइम स्पैन के अंदर लिखा गया है। अब किन्होंने लिखा है? लिखा है इनको कोर्ट पोइट्स ने, जो इन तीनों अंपायर के राज्य के दरबार में रहने वाले लोग थे ना, जो लोग राजा के लिए कहानियाँ लिखते थे, गाने गाते थे, पोएम्स लिखते थे, ठीक है, इन लोगों ने मिला मिलके कमेटी बनाई जिसका नाम रखा संगम, संगम, ओके। और उसके बाद इन लोगों ने मिलके स्टोरीज़ लिखनी शुरू कर दी, या तो जहाँ से भी स्टोरीज़ इनको मिलती उनको जमा करनी शुरू करी। जैसे एक किसी विलेज में गए, वहाँ कुछ अच्छी स्टोरीज़ उनको जमा कर लिया, ठीक है, पता नहीं किसने बनाई है पर उन्होंने रख ली, इन्होंने भी कुछ स्टोरीज़ खुद की ऐड कर दी और एक बुक बना दी जिसका नाम रखा संगम एज। अब ये जो बुक है ये हमें बहुत कुछ बताती है कि साउथ इंडिया में चल क्या रहा था जब नॉर्थ इंडिया में सारी ये बेकार की चीज़ें चल रही थी, जैसे कि ये मौर्य एम्पायर, अलेक्जेंडर और सारे कुषाणास वगैरह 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 वगैरह, ये सब जब जो चल रहे थे तब साउथ इंडिया में क्या हो रहा था, क्योंकि साउथ इंडिया के बारे में हमें इतना कुछ पता नहीं है, हमें नहीं पता साउथ इंडिया में इतना कुछ है क्या, खो क्या रहा था। हमारे पास साउथ इंडिया की कोई चीज़ इतनी है नहीं, कोई लिटरेचर वगैरह वगैरह। हमारे पास बस एक बुक है ये संगम एज की, जो हम एक्सप्लेन करते कि हो क्या रहा था। सो, इसी तरीके से स्टूडेंट्स हमारा पूरा चैप्टर कम, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, ये इस वीडियो के लिए इतना काफ़ी है। हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर आगे की देखेंगे। और अगर स्टूडेंट्स अगर आपको ये तरीका अच्छा लग रहा है मेरा एक्सप्लेन करने का और इस तरीके से पढ़ाने का, तो आप मुझे बता सकते हैं, फिर मैं इसी तरीके से वीडियोस बनाऊंगी। मुझे इस तरीके से काफ़ी आसानी हो जाती है स्टूडेंट्स नोट्स खुद बना के और फिर खुद करके, क्योंकि बुक्स के अंदर ना ज़्यादातर बहुत बार चीज़ें रिपीट करी जाती है और मुझे ना वो अच्छा नहीं लगता ना, आप लोगों को मज़ा आता होगा, क्योंकि एक ही लाइन को दस दस बार सौ सौ बार लिखा होता है इन लोगों ने, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अब बताओ स्टूडेंट्स एकदम से ऐसे कौन सा इस तरीके से एकदम अगर मैं लेक्चर्स बनाऊँ तो वो ज़्यादा बेटर है या मैं बुक से ही पढ़ाऊँ, आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।